हेलो फ्रेंड्स, मैं anjana मित्तल आज आपके लिए एक ही बहुत प्यारा सा डबल कलर का sweater design लेकर आई हूँ। ये देखिए, ये मैंने एक sweater बनाया है। मैंने तो ये एक हाफ sweater बनाया है, बट आप ये design किसी भी गर्ल sweater में, लेडीज़ sweater में, बेबी सूट में डबल कलर का design है और ऐसा design है जिसको आप बिना ग्राफ के बना सकते हैं। चलिए हम अपना design कैसे बनाएंगे ये मैं आपको बता देती हूँ। जैसे ये देखो, नीचे हमारा बॉर्डर है, ये हमने बॉर्डर बनाया था इसमें दो उल्टे दो सीधे का, और बॉर्डर के बाद फिर मैंने चार सिलाई सिंपल बॉर्डर वाले कलर की की थी। तो इसमें भी मैंने ऐसे ही कर लिया है। ये देखिए, ये मैंने यहाँ चार सिलाई उल्टी सीधी बना ली है। अब इसमें ये जो ये वाला पैटर्न बना है हम ये बनाएंगे। इस design में हमें ग्राफ की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत सिंपल design है। ये देखिए, अब हम यहाँ पर दूसरा कलर लगाएंगे। मैंने इसके बीच में चार चार सिलाइयाँ की हैं, आप चाहें तो दो दो या छः छः भी बना सकते हैं। अब हम वाइट कलर का धागा यूज़ कर रहे हैं। ये देखो, ये मैंने वाइट कलर का धागा यूज़ किया। ये देखिए वाइट कलर का, तो हमने दो वाइट बुने, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर दो वाइट बुनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से दो वाइट बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर दो वाइट बनाएंगे, एक फंदा स्लिप। पूरी सिलाई हमारी ऐसे ही बनती जाएगी। एक फंदा स्लिप करेंगे और दो फंदे हम वाइट बनाएंगे। सॉरी, दो स्लिप हो गए हैं, हमें यहाँ वन स्लिप करना था। ये ऐसे हमारी एक सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम रॉन्ग साइड उल्टी सिलाई पर आ गए हैं और उल्टी सिलाई में ये सिलाई हमारी पूरी सिंपल वाइट होएगी। इसमें जो हमने ब्लू फंदा किया था उसको भी हम वाइट बनाएंगे। ये जो ब्लू हमने स्लिप किया था इसको भी वाइट बनाएंगे। ऐसे मैं ये पूरी सिलाई बना लेती हूँ। ये देखिए, इस तरह से हमारी ये वाला पैटर्न बन गया है। अब हमें बीच में बेस कलर की चार सिलाई बनानी है। ये छोटा सैंपल है तो इसमें मैं दो सिलाई उल्टी और सीधी ब्लू कलर की बना लेती हूँ। ये देखिए, ये मैंने दो सिलाई सिंपल बना ली है। इसमें मैंने चार चार बनाई हुई है, फोर सिलाई है ये, बट इसमें ये मैंने आपको सैंपल दिखा रही हूँ तो यहाँ मैंने दो सिलाई बनाई है। अब हम इसमें ये वाला पैटर्न बनाएंगे, तो उसके लिए भी हमें सेम वही दोहराना होगा। इसमें हमें दो फंदे वाइट, एक, दो वाइट, एक स्लिप करना है, फिर से दो वाइट, फिर एक स्लिप। पूरी सिलाई हमें ऐसे ही बनानी है। ये देखिए, ये सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम उल्टी सिलाई पर आए हैं और उल्टी सिलाई हमें पूरी वाइट बनानी है। ये वाली हम पूरी वाइट सिलाई बनाएंगे। ये मैं पूरी बना लेती हूँ। ये देखिए, ये वाली हमारी ये वाला और ये वाली दोनों बन गई हैं। अब हमें फिर से चार सिलाई बनानी है, फिर हम ये design बनाएंगे। इसमें हमने चार बनाई है, इसमें मैं यहाँ भी दो सिलाई ब्लू बना लेती हूँ, एक सीधी और एक उल्टी। ये हमारी राइट सिलाई है, ये हम पूरी बनाएंगे। ये देखिए, अब हम उल्टी सिलाई पर आ गए हैं, रॉन्ग साइड पर। ये भी हम पूरी सिलाई उल्टी बनाएंगे। ये देखिए, ये हमारी दो सिलाई कंप्लीट हो गई हैं। ये वाली, ये यहाँ तक हम बना चुके हैं। अब हम इस जगह आ गए हैं, हम अपना ये वाला पैटर्न बनाते हैं बिना ग्राफ के, इतना सुंदर design. ये देखिए ऐसे। अब हम यहाँ पर ऐसे पूरी से तीन तीन फंदे ब्लू बुनेंगे, वन टू थ्री, और थ्री फंदे वाइट बुनेंगे, वन टू थ्री, फिर से three blue, one two three. ऐसे ही हम दोनों तीन तीन दोनों फंदे बुनते जाएंगे। पूरी सिलाई हमारी तीन ब्लू और तीन ब्लैक की हो जाएगी। ये देखिए, इस तरह से हमारी पूरी सिलाई हो जाएगी। अब हम उल्टी सिलाई पर आ गए हैं, रॉन्ग साइड। यहाँ पर ये देखो, जो हमारे तीन वाइट हैं, इनमें से हमें एक ये वाला वाइट बनाना है और एक इसके बाजू वाला साइड वाला। तो हमें ये दोनों फंदे वाइट बनाने हैं, ये वाला हम अपना ब्लू बुन लेते हैं। ये हमने ब्लू बुना। अब ये एक ब्लू, जो एक ब्लू है इसको वाइट बनाएंगे और ये वाइट को भी वाइट बनाएंगे। अब जो वाइट के सेंटर वाला फंदा था उसको ब्लू बनाएंगे और इधर वाला फंदा ये वाला वाइट के ऊपर वाइट और ये वाइट, सेंटर वाला सेम रहेगा, ब्लू वाले में ब्लू और वाइट वाले में वाइट। ये ब्लू, अब इस ब्लू को वाइट बनाएंगे और इसको वाइट बनाएंगे। ये वाला सेंटर वाले सॉरी दोनों वाइट ब्लू हो जाएँगे। ये जो सेंटर वाला है ये ब्लू बनेगा। अब ये वाइट और इसके बराबर वाला वाइट, ये वाला ब्लू वाला जो सेंटर में था ये ब्लू। अब ये ब्लू वाले को वाइट बनाएँगे, वाइट बनाएँगे, सेंटर वाले को ब्लू बनाएँगे। दोनों के सेंटर वाले ब्लू बनेंगे, ये वाइट और ये वाइट, और ये वाला हमारा ब्लू रहेगा, ये वाइट रहेगा। ऐसे ये देखिए इस तरह से पूरी सिलाई हमारी दो ब्लू और एक वाइट की बन गई है। अब हम उल्टी सिलाई सीधी सिलाई पर आ गए हैं। इसमें हम सेम सिलाई बनाएंगे, वाइट के ऊपर वाइट और ब्लू के ऊपर ब्लू। ये वाइट है तो वाइट बनाएंगे, ये ब्लू है ब्लू बनाएंगे, वाइट के ऊपर वाइट बनाएंगे और ब्लू के ऊपर ब्लू। पूरी सिलाई हमारी ये सेम रहेगी। देखिए ऐसे ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम रॉन्ग साइड पे आएंगे तो हमें ध्यान रखना है, पहले हमने ये वाले तीन वाइट किए थे, यानी कि ये वाले एक, ये वाले, ये तीनों हमारे नीचे वाइट थे, तो इस बार हमें ये तीनों ब्लू बनाने हैं। ये वाले एक दो तीन ये ब्लू होंगे, क्योंकि हमें ध्यान रखना है हमारे जैसे ये दो फंदे आए हैं, हम उल्टी साइड आ जाएंगे, ऐसे रखेंगे अपना स्वेटर और यहाँ ध्यान देंगे कि जो ये इसके सेंटर में जो ब्लू फंदा आ रहा है, इसके एक इधर का और एक इधर का मिलाकर ये तीनों हमें ब्लू बनाने हैं, ये वाले तीनों ब्लू बनाने हैं, तो ये दोनों फंदे हमारे वाइट बनेंगे, ये वाला और ये वाला, ये दोनों हमने वाइट बनाए। अब तीन फंदे हमारे ब्लू बनेंगे, एक दो, ये देखो, और एक तीन, ऐसे, और ये तीन अब हमारे वाइट बनेंगे, एक दो तीन, ऐसे। ये देखो ये जो ओपन वाला पार्ट है इसको ध्यान रखना है, जो नीचे से ब्लू खुला हुआ है ये तीनों हमें वाइट बनानी है। और यहाँ पर देखो जो नीचे से ये हमारा ब्लू बंद है, ये देखो ये नीचे से ब्लू हमारा यहाँ ब्लू वाइट फंदा आ रहा है, ब्लू बंद है, ये ब्लू होंगे। अब ये तीनों हमें ब्लू बनाने हैं, एक दो तीन। अब ये हमारा ओपन है, बिल्कुल क्लियर ओपन है, तो ये वाले हमारे वाइट बनेंगे।
एक, दो, तीन। अब हमें पूरी सिलाई ऐसे ही तीन ब्लू और तीन वाइट की बनानी है। बहुत सिंपल design है, बहुत जल्दी आप इसको बना पाएंगे। बिगिनर्स भी ये design ज़रूर बनाकर देखें। ये देखिए, और इस तरह से ये ये हमारा design तैयार हो गया है। ये देखो, अब हम फिर से ऐसे ही फिर से दो सिलाई बनाएंगे और फिर से यही वाला सेम पैटर्न डालेंगे। फिर से इसमें दो, लेकिन इसमें हमने चार चार सिलाई बनाई है, चार सिलाई बनाएंगे, फिर सेम यही नीचे वाला पैटर्न डालेंगे, फिर फिर से चार सिलाई बनाएंगे, सेम यही नीचे वाला पैटर्न होगा, ये वाला, फिर चार सिलाई होएंगी, फिर यही पैटर्न आएगा, फिर चार सिलाई, फिर ये design. इस तरह से बहुत जल्दी आप ये design तैयार कर पाएंगे। बहुत सिंपल और इजी design है। इस तरह ये देखिए, ये हमारा design तैयार हो गया है। इस तरह बहुत प्यारा लगेगा, बहुत इजी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, आप सभी जो बॉर्डर होती हैं वो ट्वेल्व नंबर की सिलाई से और ऊपर का जो होता है वो इलेवन नंबर की सिलाई से बनाया कीजिए। Thank you, have a nice day.